Welcome to our online classes. I hope you all are well. So let's start our class. Today our Hindi class. So kids, हमने अपनी लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था? दो वर्णों वाले शब्दों को मिलाकर पढ़ना। और सेकंड क्लास में हमने अपनी सेकंड वन में पढ़ा था तीन अक्षर वाले शब्दों को मिलाकर पढ़ना। ये मैं आपको दो एक्सरसाइज पीछे की करा चुकी हूँ, दो वर्णों वाले और तीन वर्णों वाले। आज क्या करेंगे हम, अपनी नेक्स्ट एक्सरसाइज करेंगे जो कि है हमारे चार वर्णों वाले शब्दों को मिलाकर पढ़ना, राइट। सो लेट स्टार्ट। चलिए शुरू करते हैं। ये क्या है हमारा? बरगद, बरगद। नेक्स्ट है हमारा बरतन, बर्तन। सरकस, सर्कस। शरबत, शरबत। अजगर, अजगर। पनघट, पनघट। ठीक, ये तो थे हमारे वर्णों को जोड़कर पढ़ना। अब हम आगे पढ़ते हैं। सरपट, सरपट। चटपट, चटपट। तल ताला तल, छाटा छट, तल छट। झटा झट, पाटा पट, झटपट। झटा झट, पाटा पट, झटपट। छमा छम, छमा छम, छम छम। शवा शब, नामा नम, शबनम। सारा सर, गमा गम, सरगम। मारा मर, हम हम, मरहम। बचा बच, पाना पन, बचपन। उबा उब, टना टन, उबटन। पाला पल, टना टन, पलटन। उला उल, झना झन, उलझन। दामा दम, काला कल, दमकल। मख मख, माला मल, मखमल। हला हल, चला चल, हल चल। पला पल, पाला पल, पल पल। तारा तर, कसा कस, तरकस। थरा थर, मसा मस, थरमस। अमा अम, रसा रस, अमरस। सारा सर, कसा कस, सरकस। थला थल, चरा चर, थल चर। नभा नभ, चरा चर, नभ चर। अरा अर, हरा हर, अरहर। पाला पल, भरा भर, पल भर। नेक्स्ट है हमारा पैराग्राफ बरगद। माना मन, हरा हर, मन हर। बराबर, गदा गद, बरगद। पर चढ़, मन हर, बरगद पर चढ़। ठहर ठहर, ठहर ठहर। करा कर, चढ़ा चढ़। ठहर ठहर कर चढ़।
लपक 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 लपक, कर कर मता मत चढ़ा चढ़, लपक लपक कर मत चढ़। भग भग दड़ा दड़ भग दड़, माता मत कर कर मत कर, भगदड़ मत कर। नटा नट खटा खट नट खट, माता मत बना बन मत बन, नट खट मत बन। So class, today our Hindi class is over. लेकिन अभी हमें इसकी एक्सरसाइज करनी है। जो हमारा रीडिंग पोर्शन है वो कंप्लीट हो चुका है, ओवर हो चुका है और हमें क्या करना है, इसका जो रिटर्न पोर्शन है उसको कंप्लीट करना है। तो आइए हम रिटर्न पोर्शन कंप्लीट करते हैं। ओके, देखिए पहला है चित्रों को पहचान कर इनके नाम लिखिए। तो आपको क्या करना है, चित्रों को पहचान कर इनके नाम लिखने। ये क्या है हमारा, ये है बा सा बस। ये क्या है हमारे, फा ला फल। ये है हमारा टा ब टब। ओके बेटा, इसी तरीके से क्या करना है आपको, ये सारे चित्रों को आइडेंटिफाई करके इनके सबके नाम लिखने हैं। कमल, कलश, मटर, खटमल, थर्मस, शलजम। ओके बेटा, तो इसको आप कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है हमारा शब्द पूरे कीजिए और चित्रों से मिलाइए। इन शब्दों को क्या करना है, कंप्लीट करना है और उनके चित्रों से इनको मिलाना है। जैसे कि यह हो गया हमारा हलधर। ओके, हलधर ये रहा हमारा, तो इसको हलधर से मिला देंगे। ये हो गया हमारा जग, तो जग को जग से मिला देंगे। ये हो गया हमारा नल, नल को नल से मिला देंगे। ये हो गया हमारा भवन, भवन को हम भवन से मिला देंगे। ये हो गया हमारा नयन, हम नयन को नयन से मिला देंगे। ये हो गया हमारा तरकश, तरकश, हम तरकश को क्या करेंगे, तरकश से मिला देंगे। ठीक, ये हमारे पेज नंबर ट्वेल्व की एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। अब हम देखते हैं पेज नंबर थर्टीन की एक्सरसाइज। यहाँ क्या है हमारा, सही अक्षर लिखकर शब्द पूरे कीजिए। तो यहाँ पर हमें सही अक्षर लिखना है और इस शब्द को कंप्लीट करना है। तो ये क्या होगा हमारा, सरकस। तो यहाँ क्या आ जाएगा हमारा, सा, सरकस। ये हो जाएगा हमारा, देखिए उल उल, तो यहाँ क्या आएगा, ड़ा आएगा, नहीं ड़ा तो नहीं आएगा, झ आएगा, उलझन। तो ये हो गया हमारा उलझन। नेक्स्ट हमारा देखिए यहाँ क्या आएगा, दमकल। दूसरा हमारा आएगा सरगम। नेक्स्ट आएगा हमारा उबटन।
अवसर, पलटन, बचपन। ओके बेटा, आप लोग ये घर से करेंगे सब। नेक्स्ट है हमारा चित्रों की सहायता से शब्द पूरे कीजिए। अब देखिए क्या है, ये है हमारी अचकन, ये क्या है हमारा मरहम, ये है हमारा बर्तन और ये क्या है बरगद। ठीक, शब्द पूरे कीजिए और चित्रों से मिलाइए, जैसा वो था वैसा ये है, इसीलिए ये आपको खुद से करना है, मैं आपको केवल समझा रही हूँ। ठीक है, जैसे कि ये है हमारा बर्तन, यहाँ क्या होगा हमारा बर्तन होगा, तो हमने यहाँ रा लिखा, बर्तन और बर्तन को हमने बर्तन से मिलाया। इसी तरीके से आपको ये सबको कंप्लीट करना है और उसकी पिक्चर से मिलाना है। दमकल, सर्कस, अजगर, बरगद, पनघट। ओके बेटा, तो ये एक्सरसाइज आप दोनों घर से करेंगे। ठीक है, ये वाली एक्सरसाइज डा और एक्सरसाइज गा, ये आप नोटबुक में भी करेंगे। ठीक है, ये नोटबुक में भी करेंगे दो एक्सरसाइज, और ये बुक में करेंगे, और नोटबुक में आपको ये भी लिखने हैं, बसा बस फाला फल टाबा टब, ये क्या करना है आपको नोटबुक में लिखना है। और ये आपका पूरा पैराग्राफ मनहर से लेके और बन तक, ये भी आपको नोटबुक में अपने करना है। ठीक है बेटा, तो आज की क्लास को हम ओवर करते हैं। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर के साथ हम मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, have a good day, do your study regularly, bye bye.